Hello everyone, welcome back to knowledge review classes. आज हम बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसी के बारे में। आप लोग सोच रहे होंगे कि सर लंबे समय तक कहाँ रह गए, अभी तक कोई भी अपडेट इस चैनल पर नहीं आया, नहीं बीएड वर्सेस बीटीसी के बारे में पता चला, ना कुछ पता चला। एक्चुअली मैं बता दूं कि अभी हेल्थ इशू के वजह से थोड़ा चैनल को देखना बंद करना पड़ा मुझे, इसी के वजह से अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। अब थोड़ा हेल्थ में सुधार है जिसके वजह से हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। और ये जो टीचर वैकेंसी है केवीएस की, ये आपके लिए है, बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। आप ग्रेजुएशन के साथ साथ बहुत बच्चे ऐसे भी होंगे जो बीटेक किए हुए होंगे, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से होंगे, वे भी सोचेंगे कि सर हम भी क्या पढ़ाने के लिए एलिजिबल हो पाएंगे कि नहीं। तो आइए हम आपका भी संशय दूर कर देते हैं इस वैकेंसी में। तो देखिए ये वैकेंसी है कहाँ की, सबसे पहले ये देखिए, ये है केंद्रीय विद्यालय सीहोर, जो इंटरव्यू बेसिस पर होगा, ठीक है। अब ये इंटरव्यू कंडक्ट कब होगा आइए देख लीजिए। आठ तारीख को, आठ सितंबर को इंटरव्यू कंडक्ट होगा। कहाँ पर? सीहोर, सीहोर यानी यूपी के सीहोर में कंडक्ट होने वाला है केवीएस का इंटरव्यू सुबह के दस बजे। अब टीजीटी पीजीटी में कौन सब्जेक्ट से आपने टीजीटी सब्जेक्ट में कौन क्या सब्जेक्ट लिया है, यानी ग्रेजुएशन में आपके सब्जेक्ट क्या रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके सब्जेक्ट क्या हैं, जिससे आप पीजीटी और टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहली चीज़ मैं बता दूं, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है, इस पर कोई परमानेंट जॉब तो है ही नहीं। तो आइए देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए पीजीटी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, बायोलॉजी है और हिंदी है। इन सभी विषयों में से कोई भी सब्जेक्ट से आपका पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप एलिजिबल हैं पीजीटी के इंटरव्यू देने के लिए, ठीक है। और टीजीटी वाले बहुत ध्यान से देखिएगा, टीजीटी में क्या बोला गया है कि हिंदी, सोशल साइंस, अगर इनमें से आपने कोई ग्रेजुएशन में मैच करता है तो आप टीजीटी का टीचर बन सकते हैं। हाँ, अब इंटरव्यू के लिए आपको सारी डिटेल्स कहाँ से देखनी है, किस साइट से देखनी है, वो साइट यहाँ पे है जिसको मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखिए Sehore dot K Y C sorry K V S dot A C dot in, इस साइट पर जाइएगा और आप वहाँ से सारी चीज़ें आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ये देखिए, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, सोच रहे हैं इंटरव्यू का का जो चार्जेस है ये केवीएस देगा आपको, तो ऐसा कुछ भी नहीं करेगा, आप अपने खर्च पर इंटरव्यू देने जाइएगा। अब एग्जैक्ट क्वालिफिकेशन क्या होगी आपकी वो देख लेते हैं, क्योंकि अभी हमने सीधे मोटी मोटा बताया ना भाई पोस्ट ग्रेजुएशन ये ये सब्जेक्ट्स है। आइए उसके अलावा भी कुछ क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है टीजीटी पीजीटी के लिए वो आपको मैं बता देता हूँ। आइए देखिए यहाँ पर इसेंशियल जो क्वालिफिकेशन, इसेंशियल का मतलब होता है इसके बिना आप इंटरव्यू देने जाए जा ही नहीं सकते, अगर गए भी तो वापस आना पड़ेगा, ठीक। आइए देखिए two year integrated post graduate होना चाहिए आपके पास, ठीक है। आपने एमएससी किया हो, एमए किया हो या कुछ भी किया हो, जिसको एनसीईआरटी मान, उसको वैलिड माने उस सब्जेक्ट से, जिस सब्जेक्ट से किया हो, ठीक है, एजुकेशन आप एनसीईआरटी उसको वैलिड माने। दूसरी चीज़, या अगर मास्टर डिग्री में आपके कम से कम पचास परसेंट मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। आप देखिए यहाँ पर पीजीटी इंग्लिश की बात किया जाए, ध्यान से देखिएगा, पीजीटी हिंदी की बात किया जाए, हिंदी है, संस्कृत है, संस्कृत के साथ हिंदी है, इनमें से कोई एक सब्जेक्ट्स आपके ग्रेजुएशन लेवल में है तो ही आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का मतलब समझ रहे हैं आप, नहीं समझ रहे बता दूं कि जो सब्जेक्ट्स आपके ग्रेजुएशन में हो वही आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में मैच करना चाहिए, ठीक। अब पीजीटी मैथ की बात किया गया है, मैथ हुआ, मैथ में आता है कभी-कभी मैथ ना देखे कोई अपला मैथमेटिक्स हुआ, अप्लाइड मैथमेटिक्स हुआ, ये चीज़ भी हो सकता है। और पीजीटी बायोलॉजी की अगर बात करूँ तो बॉटनी होगा या फिर जूलॉजी होगा या फिर लाइफ साइंस होगा या फिर बायो साइंस हुआ या जेनेटिक होगा या माइक्रोबायोलॉजी होगा, ये सब चीज़ें इनमें से कोई एक चीज़ से आपने, आपने पीजीटी किया है, पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन आपने किया है तो आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। दूसरी चीज़ आपके पास बीएड होना चाहिए, पहली मास्टर डिग्री हो, दूसरी बीएड हो, ठीक। तीसरी कंडीशन आपको भाई प्रोफिशिएंसी होना चाहिए बोलने की। अगर आप हिंदी में बात कर रहे हैं तो हिंदी में पढ़ाने की आनी चाहिए, आप हिंदी में पढ़ा लें, समझा लें, अच्छी बात है। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम है तो और अच्छी बात है। कंप्यूटर की जो बेसिक्स नॉलेज होती है, जैसे आ, बेसिक नॉलेज में आ गया, जैसे कंप्यूटर चलाने में हुआ, कंप्यूटर आपने ऑन कर लिया, ऑफ कर लिया, इसमें से कोई चीज़ अगर देखनी है सर्च करके बताना है बच्चों को, ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जान गए, प्रिंट, जो बेसिक चीज़ बोलते हैं बस जस्ट it वही, ठीक है। अब ये रिक्रूटमेंट्स रूल इन्होंने लिखा हुआ है, जिसके बारे में आपको मैं बता दूं कि ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही इंटरव्यू देने जाइएगा। कहते हैं ना, अधूरा ज्ञान ज्ञान जो होता है ना हमेशा घातक होता है, इसीलिए पहले पूरा पढ़िएगा उसके बाद इंटरव्यू देने जाइएगा। पहले समझ गए आप? चलिए कम से कम देखिए, अब बात फंस गई उनकी जो बीटेक किए हुए हैं। देखिए बीटेक किए वाले, क्योंकि हर बीटेक वाले एलिजिबल नहीं हो पाएंगे पढ़ाने के लिए, कुछ ही बीटेक वाले जो है जिनके पास डिग्री है जो बीटेक की, वे एलिजिबल होंगे इस केवीएस में इंटरव्यू देने के योग्य। कौन-कौन? अगर आप बी बीटेक किए हैं कंप्यूटर साइंस या IT से किए हैं, या फिर डिप्लोमा किए हैं किसी भी इंस्टीट्यूट से या फिर यूनिवर्सिटी से, तो आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, ठीक है, पढ़ाने के लिए। और यहाँ पे ये भी बोला गया है बी बीटेक किसी भी स्ट्रीम में हो या फिर post graduate diploma in computer from recognise university से है तो भी आप, या फिर एमएससी कंप्यूटर साइंस या एमसीए या फिर इसके इक्विवेलेंट भी कोई कोर्स आपने किया है तो भी आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, ठीक है। और इसी तरह ग्रेजुएशन के लिए भी है, ये तो पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए था, आप ग्रेजुएशन के लिए बीएससी हुआ, बीसीए हुआ, ये सब चलेगा, ठीक है। अगर आप बी लेवल का सर्टिफिकेट है तब भी चलेगा, ठीक।
ये चीज़ें होनी चाहिए आपके पास। अब आते हैं टीजीटी के बाद आते हैं। अब ये ठीक है, ये बीएससी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। अब टीजीटी की बात कर लेते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की बात। टीजीटी वाले ध्यान से सुनिएगा, इसमें भी बोला गया है कि चार साल का बीएड इंटीग्रेटेड कोर्स हो तो आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, या फिर बैचलर डिग्री हो फिर पचास परसेंट के साथ उस सब्जेक्ट्स के साथ, ठीक है। और हिंदी में वो सब, वो हिंदी का आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, या फिर सोशल साइंस जिसको एसएसटी बोलते हैं, अगर आपका एसएसटी से आपका ग्रेजुएशन है तो भी आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, ठीक है। एसएसटी में सारे सब्जेक्ट आ जाते हैं भाई, हिस्ट्री आता है, जियोग्राफी आता है, इकोनॉमी आता है, पॉलिटी आता है, सोशल साइंस आता है और जियोग्राफी, ये सब चीज़ें हैं। और साथ में आप ध्यान दीजिएगा, आपने सीटेट पास किया है तो ही आप एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। आप सीटेट पास यानी ऑलरेडी इन्होंने बोल दिया है आप बीएड होने चाहिए, बीएड सीटेट पास है तो ही आप एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले। ये इन्फॉर्मेशन थी जिसको मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, ठीक है। तो आप इसमें से कुछ इन्फॉर्मेशन अगर छूट भी गई होगी तो आपको करना क्या है, चैनल पर जाना है। कैसे आप टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पर टेलीग्राम लिंक है, उसको डाउनलोड करिएगा, उस चैनल डाउनलोड करिएगा टेलीग्राम लिंक को। डाउनलोड भी नहीं कर सकते तो आप टेलीग्राम तो ऑलरेडी चलाते ही होंगे, हम इतना मानते हैं, तो टेलीग्राम ऑटोमेटिक जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद इसको डाउनलोड करके विधिवत पढ़िएगा, इसको पढ़ने के बाद ही इंटरव्यू देने जाइएगा। आपका इंटरव्यू आठ तारीख को कंडक्ट होगा। आठ तारीख को आज वीडियो बना रहा हूँ मैं दो तारीख को। तो ये थी इन्फॉर्मेशन जिसको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा, करिएगा, और जो भी इंटरव्यू देने जाएंगे उनके लिए भाई ऑल the best. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक चीज़ दो जरूर करिएगा, अगर वीडियो मैं बना रहा हूँ मेहनत से तो भाई एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता ही बनता है, ठीक है। चलिए धन्यवाद।